नमस्कार दोस्तों, मैं Sree Harsha crazy money with Shri से आज 22 दिसंबर है और देखते हैं कि कल क्या हुआ था भारतीय बाज़ार में, यूएस मार्केट में, यूरोपियन मार्केट में और आज क्या हो सकता है भारतीय बाज़ार में। जैसे कि मैं आपको बता रहा था, मार्केट एक रेजिस्टेंस पे आ रहा है और यहाँ पर एक्चुअली हमको थोड़ा सावधानी बरतनी पड़ेगी। कल एक्चुअली हमने बहुत अच्छा रिएक्शन देखा, इतना ज़्यादा सेल ऑफ एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे बट उतना अच्छा सा सेल ऑफ हो गया है। तो दोस्तों अगर आप देखोगे तो मार्केट एक रेंज में चल रहा था, वो रेंज हमने तोड़ दिया था और अभी हमने बहुत आ, कुछ पाँच छः छः परसेंट से ऊपर अपने रिएक्शन दिया है नीचे के साइड पे, बट वहाँ से अच्छा खासा ख़रीदारी भी हुआ है और लगभग एक्चुअली तीन परसेंट का नीचे के लेवल से एक्चुअली ख़रीदारी भी हुआ है। तो अगर आप देखोगे तो ओवरऑल मार्केट अभी भी पॉजिटिव ही है, बाय ऑन डिप्स ही हो रहा है। अगर आप यूएसए का मार्केट को देखोगे तो शुरुआत उसने बहुत मंदी का किया था, लगभग डेढ़ से दो परसेंट का एक्चुअली वहाँ पर बिकवाली था और बिकवाली होने के बाद वहाँ से फिर से ख़रीदारी हुआ है और मार्केट ने ऑलमोस्ट जो भी एक्चुअली कल का रिएक्शन था उसको बचा लिया है। डाउ जोन्स ने पॉजिटिवली क्लोज किया है, बाकी एस एन पी, नैस्डैक और रसल सब एक्चुअली फ्लैट क्लोज हुआ है, तो वो बहुत ही अच्छा पॉजिटिव है। यूरोपियन मार्केट दो से तीन परसेंट एक्चुअली नीचे एक्चुअली वो बंद हुआ है, बट अभी का फ्यूचर को देखेंगे तो सब एक्चुअली अपना जो भी बिकवाली हुआ था उसको एक्चुअली संभाल के चलने की दिख रहा है। अभी यूएसए का मार्केट का फ्यूचर्स भी दिख रहा है पॉजिटिव। सो ओवरऑल अभी फ्यूचर्स अगर देखेंगे तो हम शायद तेरह हज़ार चार सौ के आसपास हम शुरुआत कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ख़रीदारी नहीं करनी है, आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। हम शायद तेरह हज़ार तीन सौ के आसपास जा सकते हैं या उसके नीचे भी जा सकते हैं। अगर हम तेरह हज़ार तीन सौ को होल्ड कर पाएंगे वहाँ पर आपको ख़रीदारी करनी पड़ेगी। वहाँ से एक्चुअली फिर से ख़रीदारी आ सकता है क्योंकि तेरह हज़ार तीन सौ बहुत ही अहम लेवल है और जब तक हम तेरह हज़ार तीन सौ को होल्ड कर पाएंगे यहाँ से फिर से ख़रीदारी का माहौल शुरू हो सकता है निफ्टी में। बैंक निफ्टी थोड़ा सा वीक रह सकता है या साइडवेज रह सकता है और बैंक निफ्टी में आपको हाँ ये कुछ खास एक्चुअली रिएक्ट नहीं करेगा, शायद एक्चुअली थोड़ा बहुत साइडवेज ही रहेगा, थोड़ा नेगेटिव रह सकता है। आ, अभी जो भी रैली होगा वो IT और फार्मा के वजह से होगा। IT और फार्मा मार्केट को और अच्छी तरह से संभाल सकते हैं। आपको अच्छे स्टॉक्स खरीदारी करने के लिए आप देख सकते हो लोअर लेवल्स में। तो आप भी इमीडिएटली जब मार्केट शुरू होगा तब एक्चुअली कुछ भी खरीदारी नहीं करनी है। वहाँ पर फिर से एक और बार बिकवाली हो सकती है और बिकवाली होने के बाद जब एक्चुअली हम मार्केट संभाल सकता है उस टाइम पर एक्चुअली आपको खरीदारी करनी है। हम शायद तेरह हज़ार तीन सौ से पाँच सौ के ये रेंज में रह सकते हैं आज, तो उसके हिसाब से आपको देखकर खरीदारी करनी पड़ेगी। तो अगर आप कमोडिटीज़ को देखेंगे, गोल्ड सिल्वर में कल के रिएक्शन के बाद एक्चुअली अच्छा सा तेज़ी आया है और शायद यह हम एक्चुअली साइडवेज टू पॉजिटिव रह सकते हैं गोल्ड और सिल्वर में। Crude oil actually sideways to negative ही रह सकता है, क्योंकि क्रूड ऑयल मैंने आपको पहले से भी बताया है यहाँ पर बहुत सारा ओवर वैल्यूड हो चुके हैं, बट साइडवेज रह सकता है। वो हायर लेवल्स में एक्चुअली फिर से बिकवाली हो सकती है, तो वहाँ पर सावधानी बरतनी पड़ेगी क्योंकि हमने बहुत बहुत ज़्यादा रिएक्शन कल भी दिया है। आप देख सकते हो बहुत ही बड़ा रिएक्शन था कल, तो वहाँ दिख रहा है कि ऊपर के लेवल पर एक्चुअली हायर वहाँ पर ज़्यादा स्कोप नहीं है। तो ओवरऑल मार्केट का सेंटिमेंट जो है अभी थोड़ा बिगड़ा हुआ है। तो अभी जब बिगड़ा हुआ सेंटिमेंट है यहाँ पर आ, शायद एक्चुअली बिकवाली होने का संभावना बढ़ जाती है हायर लेवल्स में, और आ, ये कितना स्ट्रेंथ होगा बिकवाली में वो देखना पड़ेगा और बुल्स का स्ट्रेंथ कैसा है वो भी देखना पड़ेगा। बुल शायद फिर से एक्चुअली अपना अटैक करेंगे क्योंकि हमने इतना ज़्यादा वॉल्यूम नहीं देखा है जो भी एक्चुअली बिकवाली हुआ है, तो बुल्स अभी भी कंट्रोल में है। कल जो भी हुआ है वो एक एक्चुअली पैनिक रिएक्शन था। यूरोपियन मार्केट में एक वायरस का नया वेरिएंट आया हुआ है, वो सब एक्चुअली नया चीज़ के बारे में बता रहे हैं और उसके हिसाब से जो भी एयरलाइंस का जो भी यूके के लिए जा रहा था लंदन के लिए, वो सब एक्चुअली इंडियन गवर्नमेंट ने भी वहाँ कोई एयरलाइंस नहीं जा रहा है। तो वो क्या हो रहा है कि अभी मार्केट रिएक्ट कर रहा है उसके हिसाब से, पर आप देखोगे कि यूरोपियन मार्केट का फ्यूचर्स भी अभी संभल रहा है और यूएस मार्केट ने तो ऑलमोस्ट उसको ना के बराबर कर दिया है। तो उसके हिसाब से इतना खास कुछ नहीं होगा। वो जो भी lockdown का वजह से मार्केट ने रिएक्शन दिया था वो रिएक्शन दे चुका है। अभी मार्केट और भी ऊपर जाने के लिए पूरा रेडी है, बट आपको इमीडिएटली नहीं खरीदारी करनी है। कोई भी एक्चुअली थोड़ा बहुत correction आता है वहाँ पर आपको फिर से खरीदारी करनी पड़ेगी। तो ओवरऑल मार्केट का मोमेंटम अभी भी पॉजिटिव ही है। यहाँ पर आपको जो भी एक्चुअली बिकवाली होता है तब एक्चुअली खरीदारी करनी पड़ेगी, लोअर लेवल्स पर आपको खरीदारी करनी पड़ेगी। तो ओवरऑल मार्केट का मोमेंटम अभी भी पॉजिटिव है दोस्तों, और आपको यहाँ पर खरीदारी का ही मौका देखना पड़ेगा। तो अगर आपको ये जो भी जानकारी मैं दे रहा हूँ आपको पसंद आ रहा है तो ये वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को हिट करिए ताकि आपको सारा लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और आपने टेलीग्राम चैनल अभी ज्वाइन नहीं किया है तो क्रेजी मनी विचरी टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर भी जुड़ जाइए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभदायक हो, लाभदायक हो।